आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, let's start this question. The question says if x percent of 12 divided by 5 is 18 divided by 25, then find x. तो हमें गिवन है x percent, x percent of 12.12 divided by 5 और का मतलब मल्टीप्लाई, तो multiply 12 divided by 5 is, is मतलब उसकी वैल्यू गिवन है हमें 18 डिवाइडेड बाय 25। तो हमने x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो सपोज हमें एक नंबर गिवन है ए परसेंट, उसे हम लिख सकते हैं ए डिवाइडेड बाय 100%, जब हटती है तो नीचे आ जाता है 100। तो सिमिलरली यहाँ पे भी एक्स परसेंट है तो यहाँ पे आ गया x divided by 100 into 12 divided by 5 is equals to 18 divided by 25। तो हमारे पास ये 2 के टेबल में कट हो गए, 2 6 द 12 एंड यहाँ पे आ गया 50। फिर से 2 के टेबल में कट हुआ तो हमारे पास यहाँ पे आ गया 3 एंड यहाँ पे आ गया 25। तो हमारे पास क्या आ गया, हमारे पास आ गया x into three divided by twenty five into five is equals to eighteen divided by 25। तो अगर एक चीज़ डिवीजन में होती है वो इज इक्वल टू के दूसरी साइड जाए तो मल्टीप्लाई में कन्वर्ट हो जाता है, एंड अगर एक चीज़ मल्टीप्लाई में होती है वो इज इक्वल टू के दूसरी साइड जाए तो डिवीजन में कन्वर्ट हो जाता है। तो x is equal to eighteen by twenty five, three यहाँ पे मल्टीप्लाई होता है इज इक्वल टू के दूसरी साइड जाके हो गया डिवाइड, तो यहाँ आ गया into one by three into twenty five and five दोनों इधर डिवाइड हो रहे थे तो इज इक्वल टू के दूसरी साइड हो गई ये मल्टीप्लाई, तो 25 इंटू 5 ये डिनोमिनेटर में आ गए। तो इसे हम सॉल्व कर लेंगे। सिक्स थ्री थ्री के टेबल में जा गया 6 पे, क्योंकि three six the eighteen and twenty five twenty five cut गया तो हमारे पास क्या आया सिक्स फाइव द थर्टी। तो हमारे पास एक्स की वैल्यू क्या आ गई 30। एंड यहाँ पे कौन सी ऑप्शन आ रही है हमारे पास, ऑप्शन आ रही है हमारे पास ऑप्शन ए। तो हमारा आंसर क्या हुआ, हमारा आंसर हुआ option A, which is x is equals to 30. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।